हेलो स्टूडेंट्स, जैसा कि हम लोगों ने एक लेसन डिस्कस कर चुके हैं लुब्रिकेंट का, और उसके आगे हम सेकंड लेसन, एक और लेसन को डिस्कस करने वाले हैं। इस लेसन का नाम है chemical bonding. देखिए स्टूडेंट, इस लेसन में जो जो इम्पोर्टेंट क्वेश्चन है polytechnic फर्स्ट सेमेस्टर exam के लिए और 11th, अ, वाले स्टूडेंट्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दिए गए हैं इसमें। और किस बुक मैन टू मैन जो मेन मेन पॉइंट्स हैं, उसके उस लेसन से रिलेटेड उन सबको यहाँ डिस्कस किया गया है, जो आपके exam और कंपटीशन exam के लिए बहुत ही उपयोगी रहेंगे। तो ओके स्टूडेंट्स, तो हम लोग इस लेसन को आगे बढ़ाते हैं। इसमें आपको दिख रहा होगा एक हेडिंग chemical bonding. तो देखिए जितना इतना जो लिखा हुआ है इसमें परमाणु के इलेक्ट्रॉनिक विन्यास के आधार पर बीबीटी का प्रतिपादन कौशल लुईस ने सन 1916 में किया। इसका मतलब आपको याद रखना है सिर्फ कि ये कौशल है, कौशल ने तथा लुईस ने उन्नीस सौ सोलह सौ उन्नीस सौ सोलह में इसको दिया था। ओके स्टूडेंट्स, इसके बाद हम लोग आते हैं जो हमारा मेन मेन पॉइंट है इसमें इन्वर्टेड कॉमा में अणुओं में आकर्षण को रासायनिक बंध कहा जाता है। यानी जो जितने भी अणु अणु परमाणु समूह होते हैं, जितने भी अणु परमाणु समूह होते हैं हमारे, उनके आकर्षण को रासायनिक chemical bonding कहते हैं। अब यहाँ दिखा दे रहा होगा आप लोगों को types of chemical bonding. तो types of chemical bonding में आपको थ्री इलेक्ट्रॉनों के परमाणु के परस्पर संयोग से तीन प्रकार के बॉन्ड दिखाए गए होंगे आपको, वैद्युत संयोजक बंध, वैद्युत संयोजक बंध, सहसंयोजक बंध और उपसहसंयोजक बंध। तो सबसे पहला जो आपका है वैद्युत संयोजक बंध, उसमें देखो आपको सिर्फ एक ही वर्ड याद रखना है और वो वर्ड याद रखना है आपको ट्रांसफर। ये स्थानांतरण जो वर्ड दिया है उसी वर्ड को याद रखना है आपको। इससे इस वर्ड के याद रखने से आपको डेफिनेशन याद रहेगी। इसमें एक परमाणु दूसरे परमाणु क्या करता है, इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर करता है, यानी दो लोगों के बीच इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ट्रांसफर। आपको एग्जाम्पल में साफ दिख रहा होगा, सोडियम परमाणु Cl परमाणु को एक इलेक्ट्रॉन क्या कर रहा है, ट्रांसफर कर रहा है, और Na plus और Cl minus बढ़ रहा है। ठीक है, तो बस इसको मेन पॉइंट में आपको यही याद रखना है कि एक इलेक्ट्रॉन क्या होता है, ट्रांसफर। इसके बाद आते हैं कोवेलेंट में। तो covalent bond में सबसे इंपॉर्टेंट वर्ड है जो आपका, वो है ये वर्ड, ये साझेदारी वर्ड। साझा साझेदारी वर्ड यानी शेयरिंग, इंग्लिश में इसको बोलते हैं शेयरिंग। शेयरिंग वर्ड इस्तेमाल हो सबसे इंपॉर्टेंट है, इसमें आप ये याद रखना है कि शेयरिंग हो रही है।
तो इसमें भी परमाणु के मध्य इलेक्ट्रॉन का साझन, साझेदारी के कारण जो बंध बनता है उसे हम लोग कोवेलेंट कहते हैं। और इसके बाद जो सिंगल covalent bond बात बोली गई है तो बस इतना याद रखना है कि अगर एक एक इलेक्ट्रॉन का साझा होता है तो सिंगल, और अगर दो दो इलेक्ट्रॉन का साझा होता है तो डबल, और और अगर तीन तीन इलेक्ट्रॉन का साझा होता है तो आपको ट्रिपल बॉन्ड ट्रिपल बॉन्ड के बारे में डिस्कस करना है। इसमें से आप देखिए, इसमें जो इलेक्ट्रॉन का साझा हो रहा है वो कितने इलेक्ट्रॉन के बीच में हो रहा है? तीन तीन इलेक्ट्रॉनों का साझा हो रहा है। और जो exam दिए गए हैं, exam में देखिए यहाँ पर एक इलेक्ट्रॉन हाइड्रोजन का, एक इलेक्ट्रॉन इस हाइड्रोजन का, दोनों का क्या हो रहा है? साझा हो रहा है। तो ये क्या बन गया? एच टू ओ, ठीक है। और इस covalent bond का exam आप देखिए, covalent bond का, covalent bond में यहाँ देखिए ऑक्सीजन, इस ऑक्सीजन का और इस ऑक्सीजन का यहाँ दो दो इलेक्ट्रॉन का साझा हुआ है, या ये दो ये दो, ठीक। और यहाँ देखिए ये तीन इलेक्ट्रॉन, ये तीन इलेक्ट्रॉन, तीन तीन इलेक्ट्रॉन साझा हुआ है तो ट्रिपल बॉन्ड। तो बस ऐसे याद रखना है कि एक इलेक्ट्रॉन साझा तो सिंगल कोवेलेंट, दो दो इलेक्ट्रॉन का डबल कोवेलेंट, और तीन तीन इलेक्ट्रॉन का तो ट्रिपल कोवेलेंट। इसके बाद कोऑर्डिनेट में आते हैं, तो कोऑर्डिनेट में एक वर्ड है सबसे इंपॉर्टेंट जिसमें बोला गया परमाणु इलेक्ट्रॉन युग्म डोनेट करता है, ये वर्ड यानी इस उपसंयोग बंध में संयोग करने वाले दोनों परमाणुओं में से एक परमाणु युग्म इलेक्ट्रॉन युग्म को को क्या कर दान करता है, तब बनता है कोऑर्डिनेट, ठीक। देखिए ये बॉन्ड दिख रहा है आपका कोऑर्डिनेट, इसमें अष्टक पूर्ण करने के लिए इसने एक इलेक्ट्रॉन, एक लोन पेयर इलेक्ट्रॉन इसको डोनेट किया है, तो ये कोऑर्डिनेट है, ठीक। इसमें और भी exam हम लोग ले सकते हैं कोऑर्डिनेट के exam समझाने के लिए, अगर हम चाहें तो यहाँ पर देख सकते हैं। एक और सबसे इम्पोर्टेंट exam रहता है हम लोगों के पास, एन एच थ्री के पास लोन पेयर रहता है, ठीक। और एक हमारे पास बी एफ थ्री रहता है, उसका लोन पेयर कमी रहती है, तो इसके बीच भी हमेशा कौन सा बॉन्ड बनता है, कोऑर्डिनेट बॉन्ड, ठीक है। तो बस कोऑर्डिनेट वही बनेगा जैसे जिसका ऑक्टेट एक व्यक्ति में एक एक ग्रुप के सेंटर के पास ऑक्टेट कंप्लीट ना हो, दूसरे के पास ऑक्टेट कंप्लीट हो और लोन पेयर हो, तभी वहाँ पर कोऑर्डिनेट बॉन्ड बन सकता है। बस इतना इतना सा पॉइंट याद रखना है हमें सिर्फ, ठीक। ओके स्टूडेंट, तो इस लेसन को और आगे बढ़ाते हैं। जैसे आपका मैं कोशिश करता हूँ कि आज ये पूरा लेसन ही मतलब कंप्लीट करा दिया जाए आपका, अदरवाइज नहीं हो पाएगा। तो फिर जितना जितना कोशिश भी ये रहेगी कि आपका एंड एंड तक जितने exam में जो मोस्ट मोस्ट क्वेश्चन है वो सारे क्वेश्चन कितना लिखना है, कहाँ क्या, सब यहाँ दिखाया गया है। आप इसका नोट पीडीएफ नोट्स का इसको नो, नोट आउट कर सकते हैं आराम से, ठीक। तो इसके बाद जो नेक्स्ट टॉपिक है उसकी ओर बढ़ते हैं।
तो इसके बाद दिखाया गया संकरण सिद्धांत के द्वारा हम किसी कोवेलेंट स्ट्रक्चर का अध्ययन कर सकते हैं। ठीक है, इसमें डेफिनेशन बोली गई है, जब किसी परमाणु को विभिन्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल में परस्पर मिलकर किसी अणु की समान ऊर्जा वाले न्यू ऑर्बिटल को बनाते हैं। ठीक, तो इसमें एक ही वर्ड इंपॉर्टेंट है कि जब किसी परमाणु की विभिन्न ऊर्जा वाले ऑर्बिटल परस्पर मिलकर किसी अणु में समान ऊर्जा वाले न्यू ऑर्बिटल, यानी समान ऊर्जा वाले न्यू ऑर्बिटल का फॉर्मेशन होना है संकरण में। इसमें तीन टाइप के संकरण है, S P, S P two और एस पी थ्री, और ये उसके एग्जाम्पल दिए गए हैं। ठीक, टाइप्स ऑफ हाइब्रिडाइजेशन, संकरण निम्नलिखित प्रकार के होते हैं। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, तो संकरण निम्नलिखित प्रकार के होते हैं, एस पी संकरण, एस पी टू संकरण और एस पी थ्री संकरण। ठीक है, ये यहाँ टू लगा है, यहाँ ऊपर लगाया जाता है टू। ठीक है, ओके स्टूडेंट्स, तो ये आपको दिख रहा होगा संकरण के बारे में। एक एक संकरण को हम लोगों ने यहाँ डिस्कस किया गया है। तो सबसे पहला संकरण है जो एस पी संकरण है हमारा। ठीक, एस पी संकरण में साफ बोला गया है, एस पी संकरण जो फॉर्म होता है वो किससे, एक एस और एक पी ऑर्बिटल से। तो आप देखिए जो डेफिनेशन भाषा लिखी है वो क्या लिखी है, जब एक एस और एक पी ऑर्बिटल मिलकर दो समान दो समान ऊर्जा की समान ऑर्बिटल का बनाती हैं तब एस पी थ्री संकरण बनता है। ठीक है, आप लोगों को इसका बॉन्ड एंगल और स्ट्रक्चर पर पता होना चाहिए। उसके बाद क्या करना है, यहाँ से यहाँ तक रखने के लिए आपको सिर्फ ये वर्ड याद रखने हैं। यहाँ से यहाँ तक कंप्लीट कर देंगे। कंप्लीट करने के बाद ये आपको B E C L two उसका एग्जाम्पल याद रखना है। बी का इलेक्ट्रॉन विन्यास सबको आता है one S two, two S two, ये इसका ग्राउंड स्टेट है। जब एक्साइट करेगा तो एस इलेक्ट्रॉन कहाँ जाएगा, पी पे, तो वन यहाँ पर टू एस वन बचा, यहाँ पर two P one excite state. तो देखिए इसका ऑर्बिटल फॉर्म बनाया गया ग्राउंड स्टेट में, जिसमें एस में दो इलेक्ट्रॉन और पी में कोई इलेक्ट्रॉन नहीं है। फिर यहाँ का एस इलेक्ट्रॉन जंप करके कहाँ पहुँच गया, पी पे, तो एक एस वैकेंट रहेगी और एक पी अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन। ठीक, हमारे पास कितना सी एल है, दो सी एल, दो, दो में से दोनों सी एल इसको इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर देंगे। तो यहाँ पर इस तरीके से टू एस और टू पी हाइब्रिड ऑर्बिटल का फॉर्म हो जाएगी। तो इस पूरे फॉर्म में एक एस की ऑर्बिटल ने पार्टिसिपेट किया और एक पी की ऑर्बिटल ने क्या किया, पार्टिसिपेट किया। पार्टिसिपेट कर रहा किया है तो इस अकॉर्डिंग यहाँ पर इसका जो संकरण बना है वो क्या बना है, एस पी संकरण। और संरचना क्या बनी है, देखिए, और बंद कोण 180 अंश, और ये इसकी स्ट्रक्चर बना दी गई है। ठीक है, इसके बाद आते हैं एस पी टू संकरण में।
तो sp2 में देखिए एक एस है और पी दो पी ऑर्बिटल है, तो इसको भी वैसे ही लिख लेंगे, एक और एक एस तथा दो पी ऑर्बिटल आपस में मिलकर sp2 hybrid orbital बनाती हैं। बिल्कुल सेम सेंटेंस है जैसे उसमें बोला गया, बिल्कुल सेम इसी में बोल रहे हैं। ये बस इसमें एग्जाम्पल क्या है, B E C L three, तो उसमें एक परमाणु और बढ़ गया परमाणु क्रमांक इसका, क्योंकि ये बी है, बोरॉन का पाँच होता है, तो one S two, two S two, two P one, तो इसका ग्राउंड स्टेट ऑर्बिटल फॉर्म बना लिया हमने। फिर इसके बाद एक्साइटेड, तो एक इलेक्ट्रॉन जंप करके कहाँ पहुँच गया, यहाँ पहुँच गया, तो यहाँ पर सिंगल सिंगल सिंगल। फिर सी एल के तीन अणु अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन यहाँ ट्रांसफर करेंगे, ये यहाँ ट्रांसफर कर देगा, मान लो ये यहाँ ट्रांसफर कर देगा, तो ये तीन हाइब्रिड ऑर्बिटल क्या क्या हो जाएंगी, फॉर्म हो जाएंगी। ये तीनों हाइब्रिड ऑर्बिटल फॉर्म होगी, तो एक एस की और दो पी की, तो संकरण कौन सा फाइंड होगा या संकरण कौन सा बनेगा, sp2 संकरण बनेगा। संकरण sp2 है तो इसकी संरचना क्या होगी, त्रिकोणीय बंध कोण 120 अंश, और संरचना क्या बनेगी, ट्राइगोनल। ठीक है, ये आपको ट्राइगोनल संरचना दिख भी रही होगी। ठीक, इसके बाद जो हमें लास्ट संकरण पढ़ना है उसको देखिए, लास्ट संकरण है हमारा sp3, जब एक एस और तीन पी ऑर्बिटल मिलकर समान ऊर्जा के चार कक्षक sp3 संकरण बनाते हैं। तो सेम टेक्निक है, कुछ नहीं करना है, एक एस तथा तीन पी ऑर्बिटल, ठीक है, वही सब लिखना है। इसका example C H four, carbon का one S two, two S two, two P two होता है ग्राउंड स्टेट में, ये ग्राउंड है, एक्साइट करने पर यहाँ गया, एक एस ने चारों एस ने एक एक इलेक्ट्रॉन ट्रांसफर कर दिए, तो ये क्या बन गया, sp3 hybrid orbital. ठीक है, ये उल्टा तीन नहीं, इस तरफ ट्रांसफर किए गए, ठीक है, ये इस तरफ ट्रांसफर किए गए। ठीक, इसके बाद ये कौन सा संकरण बना, sp3, संरचना चतुष्फलकीय, बंद कोण एक सौ नौ अट्ठाईस मिनट, और स्ट्रक्चर ये चतुष्फल की फॉर्म बना दी है। तो ओके स्टूडेंट, तो ये तो आपका संकरण कॉन्सेप्ट हो गया। इसके बाद नेक्स्ट वीडियो में हम लोग इसका बाकी का पोर्शन कवर करके कंप्लीट करेंगे। मैं, मैं चाहता हूँ कि सभी लोग जो, जो मेरे वीडियो को देख रहे हैं वो लोग सबका इसको अच्छे से नोट आउट कर लें और नोट करके इसका नोट्स बनाना शुरू कर दें। नोट कंप्लीट करने के बाद मैं इसके एग्जाम्स के पहले पहले कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन दूंगा जिसके द्वारा ये कम्प्लीटली आप लोगों का कवर हो सके। और बहुत जल्द फिजिक्स के इसी तरीके से नोट्स को डिस्कस किया जाएगा, उसको और डिटेल में डिस्कस कर देंगे, ठीक है, जिससे आपको फिजिक्स से रिलेटेड प्रॉब्लम को इसमें आसानी से दूर किया जा सके। ओके स्टूडेंट, तो नेक्स्ट वीडियो में देखते हैं।